हेलो ऌस्टुडेंट आज हम रिफ्रेक्शन ध्रू लैंजिस डिसकस करेंगे तो रिफ्रेक्शन ध्रू लैंजस जो है ये आपका नेक्स्ट जितना भी चैपٹर रहता है वो तमाम इस पे बेस करता है सिर्फ तीन पॉईंट हैं जो आपने अपने माइड मर्चने है और ढग आगे डिवाइसे हैं जो रे डायाग्राम स्टूडेंट्स को रे डायाग्राम समझनी आती लेंजेज की बिल्कुल आपको इसी रगेगा सिर्फ तीन पॉइंट आपने अपने ये रिफ्रेक्शन थू लेंजेज वाले जहिन में रखने हैं बहुत इंपॉर्णेट फिर लेंज से गुजरने के बाद आगे इमज बनाएंगी ये वो रेज हैं जो अबजेक्ट से आ रही हैं दा रेज डैट इस पैरलल टू दा प्रिंसिपल एक्सिज तो ऐसी रे जो प्रिंसिपल एक्सिज के पैरलल होगी पासिंग थू दू दा फोकस पॉइंट तो कौन स तो फिरी त्युक्त के पैरलल हो गी अगर है थोड़ा साय से आपको डियाग्राम को नीचे करें दिका दूँ सबसे उपर वारी रे है. तीनों में से बिलू कलर में पर वारी रे आप देख रहे हैं कि वो एक्सिज के है क्विव फर, यह उपर डिखा हुआ legitimately निकलु तरफ यह तूकस-प disg cornea तो यह पर वारी रे जो है यह पर लेलर है क्योंकि दोनों देखें आप बिल्कुल पैरलल हैं हमने पड़ा कि जो रे प्रिंसिपल एक्सिज के पैरलल आएगी वो लेंज में से गुजरने के बाद दूसरी तरह फोकस पॉइंट में से गुजरेगी वही हो रहा है नीचे डियाग्राम में आप देखें कि यह प्रिंसिपल एक्सिज के से गुजरेगी विल्नार चेंज इस वे वो अपना रास्ता तबदील नहीं करेगी सीधी ही गुजर जाएगी अप्टिकल सेंटर के है जो लेंज का या मिरर का आपका सेंटर होता है सेंटर पॉइंट उसका प्रिंसिपल एक्सिज के उपर वो आपका अप्टिकल सेंटर है तो ऐसी रे जो Optical Center में से गुज़रेगी यानि जो Second वाली है दोनों के Mid में जो बिलू कलर की आ रही है वो देख रहे हैं आपके सीधी रे आ रही है और Lens के Center यानि Optical Center से गुज़र के सीधी ही बिल्कुल ऐसी आगे चलेगी तो ऐसी रे जो optical center से गुज़ेगी वो अपना path change नहीं करेगी लेंज में से गुज़ने के बाद इसी तरह आगे वो proceed करेगी थर्ड आपके पास है the ray that passes through the focal point will become parallel to the principal axis ये first वाले rule के उल्ट है किस तरह उल्ट है first में हमने पढ़ा था कि ऐसी रे जो principal axis के parallel होगी वो lens में से गुज़रने के बाद focus से गुज़रेगी अब हम पढ़ रहे हैं कि ऐसी रे जो focus में से गुज़रेगी वो lens से गुज़रने के बाद principal axis के parallel हो जाएगी किस तरह फस्ट पे आप गोर करेंगे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरलल है लेंज से गुजरने के बाद दूसरी तरफ जो फोकस पाइंट मुजूद है उससे गुजरी अब हम पढ़ रहे हैं जो फोकस से गुजरेगी कौन से फोकस है जो लेंज की इस तरफ है जो अबजेक्ट वाली साइड की तरफ है बोडी वाली साइड की तरफ है उससे रे जो गुजरेगी थर्ड वाली एफ से गुजर रही है फोकस से हमने पढ़ा कि लेंज में से गुजरने के बाद प्रिंसपल एक्सिज के पैरलल हो जायगी तो यह आपका थर्ड रूल हो गया बिल्कुल असान रूल है कोई मुश्कल नहीं में एक बाद फिर आपको रिपीड कर दूँँ ऐसा ही पहला रूल हमने यह पढ़ा कि जो राइन प्रिंसपल एक्सिज के पैरलल होगी वो lens में से गुजरने के बाद focus point से गुजरेगी easy जो third rule आपने पड़ा वो बिल्कुल ऐसे है दुनों कोई कठा याद करें जो focus से गुजरेगी वो lens में से गुजरने के बाद principal axis के parallel हो जागी दो rule तो आपको याद होगे third हमने ये third बिल्कुल easy जो optical center से गुजरेगी वो सीधी गुजरेगी वो अपना पाद change नहीं करेगी thanks